बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। Welcome back to the new video and welcome back to the channel literaturecoverage। आओ literature पढ़ें। students, आज की इस वीडियो में हम लोग एक short story The Man of the Crowd, जिसे एक राइटर Edgar Allan Poe ने लिखा था, इस shortstory के themes को डिस्कस करेंगे आज हम लोग। The Man of the Crowd इस shortstory की summary का लिंक students आप लोगों को इसी वीडियो के पहले कमेंट में मिल जाएगा। Edgar Allan Poe एक American writer, poet, author, editor और लिटरेरी क्रिटिक था। Edgar Allan Poe ने पोइट्री, shortstories और मिस्ट्री टेल्स लिखी थी। The Man of the Crowd ये shortstory english language में लिखी गई है और ये shortstory दिसंबर 1840 में पब्लिश हुई थी। तो चलिए students, अब बढ़ते हैं The Man of the Crowd इस shortstory के themes की तरफ। The Man of the Crowd इस shortstory का पहला थीम है सोशल चेंज। सोशल चेंज मतलब माशरे में आने वाली एक तब्दीली। The Man of the Crowd इस shortstory की सेटिंग ऑफ प्लेस है लंदन और इस shortstory की सेटिंग ऑफ टाइम है नाइनटीन्थ सेंचुरी। असल में नाइनटीन्थ सेंचुरी में इंग्लैंड के अंदर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया था और इंडस्ट्रीज़ के अंदर बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजी यूज़ हो रही थी। तो जो लोग देहातों में रहते थे, विलेजेस में रहते थे, उन्होंने विलेजेस से शहरों की तरफ, बड़े सिटीज़ जैसे कि लंदन की तरफ जॉब्स हासिल करने के लिए हिजरत करना शुरू कर दी। तो इस वजह से लंदन के अंदर और इंग्लैंड के अंदर एक बहुत बड़ा सोशल चेंज आया था। इंडस्ट्रियलाइजेशन के पॉजिटिव इम्पैक्ट्स भी थे इंग्लैंड पर और नेगेटिव इम्पैक्ट्स भी थे, लेकिन इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की वजह से इंग्लैंड के अंदर टेक्नोलॉजी के मैदान में बहुत ज़्यादा तरक्की हुई थी। तो विलेजेस और सिटीज़ के लोग मिलकर फैक्ट्रियों के अंदर काम करते थे जब, तो उनके दरमियान रिलेशनशिप्स बने, तल्लुकात बने उनके। तो इस वजह से इंग्लैंड के अंदर एक सोशल चेंज आया था और The Man of the Crowd ये shortstory इसी सोशल चेंज को बयान करती है। The Man of the Crowd इस shortstory का दूसरा थीम है सोसाइटी एंड सोशल ग्रुप्स। जो सोसाइटी है वो बहुत सारे लोगों का एक ग्रुप होता है। सोसाइटी में मुख्तलिफ़ तरह के लोग रहते हैं। कुछ लोग अमीर होते हैं, कुछ मिडिल क्लास होते हैं और कुछ गरीब होते हैं। ये सभी लोग जब मिलकर एक जगह पर रहते हैं और हर अमीर, गरीब और मिडिल क्लास इंसान अपना अपना काम करता है, तो इस तरह से एक माशरा बनता है। The Man of the Crowd इस shortstory में जो इस shortstory का नरेटर होता है वो एक कॉफ़ी शॉप में बैठा लंदन शहर की एक गली में से गुजरते हुए हजूम को देखता है और उस हजूम में तरह तरह के लोग होते हैं, यानी कि गली के अंदर से गुजरने वाले लोग मुख्तलिफ सोशल ग्रुप से बिलोंग करते हैं। लंदन शहर की गली में से गुजरते हुए हजूम में अमीर लोग जैसे कि बिजनेसमैन, मर्चेंट्स और इसके अलावा मिडिल क्लास लोग जैसे कि क्लर्क्स, वर्किंग वुमेन या फिर वर्किंग गर्ल्स और कुछ गरीब लोग जैसे कि बैगर्स और कुछ जेबें काटने वाले लोग यानी कि पिक पॉकेट्स भी मौजूद होते हैं उस हजूम के अंदर। इससे ज़ाहिर होता है कि सोसाइटी मुख्तलिफ लोगों से बनी होती है और एक सोसाइटी के अंदर मुख्तलिफ सोशल ग्रुप्स होते हैं। The Man of the Crowd इस shortstory का तीसरा थीम है dark secrets and crimes of humans. The Man of the Crowd ये shortstory ये बताती है कि एक इंसान के अंदर उसके कुछ डार्क सीक्रेट्स छुपे हुए होते हैं और अपने वो डार्क सीक्रेट्स एक इंसान दूसरे इंसानों को नहीं बताता, क्योंकि वो सीक्रेट्स बहुत ख़तरनाक होते हैं। उन सीक्रेट्स को एक इंसान दूसरे लोगों के सामने नहीं बयान कर सकता। और इसी तरह से एक इंसान ने मुख्तलिफ़ तरह के क्राइम्स किए होते हैं और वो क्राइम्स एक इंसान दूसरे इंसानों को क्यों बताएगा? अपने क्राइम्स एक इंसान अगर दूसरे इंसानों को बता देगा तो उस इंसान का अपना ही नुकसान होगा। वो अपने राज, वो अपने जुराइम दूसरे लोगों को अगर बताएगा तो ये उस इंसान के लिए ख़तरनाक चीज़ है। The man of the crowd इस short story का नरेटर कॉफ़ी हाउस में बैठा जब इंग्लैंड के लंदन सिटी की एक गली में से गुजरते हुए हजूम में मुख्तलिफ लोगों को देख रहा होता है तो उस नरेटर की नज़र एक अजीब से बूढ़े आदमी, एक ओल्ड मैन पे पड़ती है। तो नरेटर की दिलचस्पी बढ़ जाती है कि वो इस ओल्ड मैन के बारे में कुछ ना कुछ जान पाए। तो नरेटर उस ओल्ड मैन के बारे में जानने के लिए उस ओल्ड मैन का पीछा करना शुरू कर देता है। नरेटर बहुत टाइम तक उस ओल्ड मैन का पीछा करता रहता है, लेकिन वो ओल्ड मैन के बारे में कुछ भी जान नहीं पाता। और फिर नरेटर सोचता है कि ये ओल्ड मैन अपने अंदर अपने डार्क सीक्रेट्स और अपने डार्क क्राइम्स को छुपा रहा है और उस ओल्ड मैन के डार्क सीक्रेट्स और डार्क क्राइम्स उसी ओल्ड मैन के मरने के साथ ही मर जाएंगे और वो सीक्रेट्स, वो क्राइम्स किसी भी इंसान को पता नहीं चलेंगे। The man of the crowd इस short story का चौथा थीम है क्यूरियोसिटी, ऑब्सेशन और unknown. The man of the crowd इस short story के नरेटर के अंदर लोगों को जानने की बहुत ज़्यादा क्यूरियोसिटी होती है। नरेटर लोगों को जानने में बहुत ज़्यादा दिलचस्पी रखता है, लोगों के सीक्रेट्स जानना चाहता है, लोगों की पर्सनल details के बारे में जानना चाहता है। तो इस वजह से नरेटर लंदन शहर के एक कॉफ़ी हाउस में बैठा गली में से गुजरते हुए लोगों के हजूम को देख रहा होता है। ये अननेम्ड नरेटर गली में से गुजरते हुए हर शख्स को देखने की कोशिश करता है और ये नरेटर ख़ुद से अंदाज़ा लगाता है कि हजूम में से गुजरते हुए लोगों का ऑक्यूपेशन क्या है, उन लोगों की क्लास क्या है, उन लोगों का सोशल बैकग्राउंड क्या है। लोगों की क्लास, ऑक्यूपेशन और उनके सोशल बैकग्राउंड का अंदाज़ा नरेटर उन लोगों के मैनर्स, उन लोगों की अपीयरेंस, उन लोगों के बिहेवियर और मैनर्स से लगाता है। The man of the crowd इस short story में ऑब्सेशन का थीम कुछ यूँ है कि जो नरेटर है ना इस short story का, वो लंदन शहर की एक गली में से गुजरते हुए हजूम के एक एक शख्स को बड़ी बारीकी से ऑब्जर्व करने की कोशिश करता है। फिर इस नरेटर की निगाह एक ओल्ड मैन पर पड़ जाती है। बहुत सारे लोगों की पर्सनल details का अंदाज़ा नरेटर अपने माइंड में लगा लेता है उन लोगों की अपीयरेंस के हिसाब से। लेकिन जो ओल्ड मैन होता है ना, वो थोड़ा अजीब बिहेव करता है, जिसकी वजह से उस नरेटर की दिलचस्पी और बढ़ जाती है उस ओल्ड मैन के बारे में जानने के लिए। तो नरेटर उस ओल्ड मैन का पीछा करना शुरू कर देता है। बहुत टाइम तक नरेटर उस ओल्ड मैन का पीछा करता रहता है उस ओल्ड मैन की पर्सनल details जानने के लिए, लेकिन नरेटर को उस ओल्ड मैन के बारे में ज़रा भी इन्फॉर्मेशन नहीं हासिल होती। लंदन शहर की गली में से गुजरते हुए लोगों का जो हजूम है, इन लोगों का नरेटर के साथ कोई लिंक नहीं है, कोई रिलेशनशिप नहीं है, लेकिन फिर भी जो नरेटर है the man of the crowd short story का, वो लोगों के सीक्रेट्स जानने के बारे में, लोगों की पर्सनल details जानने के बारे में बहुत ज़्यादा क्यूरियस है, बहुत ज़्यादा ऑब्सेस्ड है। असल में एक, एक इंसान के अंदर ये क्यूरियोसिटी होती है कि वो दूसरे लोगों के बारे में, उन लोगों के सीक्रेट्स के बारे में जान पाए। लेकिन एक इंसान जो दूसरे इंसानों के डार्क सीक्रेट्स और क्राइम्स के बारे में जानना चाहता है, वो अपने डार्क सीक्रेट्स और अपने क्राइम्स के बारे में लोगों को नहीं बताता। The man of the crowd इस short story का पांचवा थीम है लंदन सिटी, उसमें मौजूद क्राउड्स और अर्बन एलियनेशन। लंदन सिटी जो है ये इंग्लैंड का कैपिटल सिटी है। कोई भी मुल्क हो उसका जो कैपिटल सिटी होता है वो बड़ा तरक्की याफ्ता इलाका होता है। वहाँ पर ज़्यादा तरक्की हुई होती है, वहाँ पर ज़्यादा लोग आते हैं काम करने के सिलसिले में, जॉब्स के सिलसिले में। और लंदन इंग्लैंड का एक तरक्की याफ्ता शहर है, तो वहाँ पर ज़्यादा लोग आएंगे जॉब्स हासिल करने के लिए। तो जब इंग्लैंड के अंदर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया था तो इंग्लैंड के विलेजेस में से बहुत सारे लोगों ने इंग्लैंड के बड़े सिटीज़ जैसे कि लंदन, इन सिटीज़ की तरफ जॉब्स हासिल करने के लिए हिजरत करना शुरू कर दी थी। तो लंदन शहर के अंदर बहुत ज़्यादा रश लग गया था लोगों का। और the man of the crowd इस short story में भी हम लोग देख सकते हैं students के नरेटर एक अननेम्ड नरेटर है, वो लंदन सिटी के कॉफ़ी हाउस में बैठा लंदन शहर की गली में से गुजरते हुए लोगों के हजूम को देख रहा होता है। अर्बन एलियनेशन का यहाँ पे एक थीम है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है students. अर्बन एलियनेशन का मतलब ये है कि शहरों के अंदर जो लोग मौजूद हैं ना, वो लोग काफ़ी तादाद में मौजूद हैं। वो लोग एक हजूम में भी चलते हैं, लेकिन एक हजूम में चलने के बावजूद वो लोग एक दूसरे को नहीं जानते। एक हजूम में लोगों का रश होने के बावजूद उन लोगों के दरमियान बहुत ज़्यादा फासला मौजूद है। वो लोग एक दूसरे के लिए अननोन है। The man of the crowd इस short story को पढ़ के ये पता चल जाता है कि इस short story का जो नरेटर है वो अननेम्ड है। नरेटर किस कॉफ़ी शॉप में बैठा हुआ है उस कॉफ़ी शॉप का नाम नहीं बताया गया, कॉफ़ी शॉप भी अननेम्ड है। The man of the crowd इस short story का नरेटर इस short story में किसी भी करेक्टर का नेम नहीं बताता और वो नरेटर लंदन शहर की गली में से गुजरते हुए हजूम में मौजूद किसी भी शख्स का नाम नहीं बताता। हालांकि जो ओल्ड मैन होता है उसका इतनी देर तक पीछा करता रहता है अननेम्ड नरेटर, लेकिन ये अननेम्ड नरेटर उस अननेम्ड ओल्ड मैन के बारे में और उसके सीक्रेट्स के बारे में नहीं जान पाता और ना ही उस ओल्ड मैन का नेम बताता है। चाहे लंदन शहर के अंदर लोगों का हजूम है, लेकिन उस शहर में मौजूद जो लोग हैं, उस शहर में मौजूद लोगों का जो क्राउड है, उस क्राउड के लोग एक दूसरे के लिए अननोन है। तो students, ये थे the man of the crowd a short story by Edgar Allan Poe के इंपॉर्टेंट themes. Students, अगर आप लोगों को the man of the crowd a short story by Edgar Allan Poe के मज़ीद कोई themes पता है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं उम्मीद करता हूँ कि students आप लोगों को the man of the crowd इस short story के themes की समझ आई होगी। आज की वीडियो यहीं पे एंड करते हैं।